फ्रेंड, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत करती हूँ फ्रेंड। और चलिए फ्रेंड बनाते हैं स्वादिष्ट moong dal की हलवा, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रहता है फ्रेंड। इसे आप मस्त घर पे बनाकर खा सकते हो, गरम गरम बनाकर बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो बस जो भी हमारे घर में सामान अवेलेबल रहता है फ्रेंड, तो बस मैं उसी से ये बनाई हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा moong dal की हलवा बनता है। और ये देखिए फ्रेंड कितना ज़्यादा अच्छा बना है। तो कैसा लगा फ्रेंड, तो चलिए बनाते हैं, video आप पूरा देखिएगा। तो बस मैं यहाँ पे दो कटोरी moong dal ली हूँ और बस इस moong dal को अच्छे से मस्त धो दूँगी। धोना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है, इसे मस्त आप अच्छे से धोइएगा तो जो भी पाउडर एंड डस्ट रहेगा वो निकल जाएगा। तो बस इसे आप अच्छे से धोने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक कप पानी। एक कप पानी डालने के बाद इसे रेस्ट कर दूँगी दो घंटे के लिए, ये अच्छे से फूल जाएगा। तो बस यहाँ पे आप प्लेट में निकाल दीजिएगा और पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से इसे पंखे के पास अच्छे से सुखो दीजिएगा। तो बस फ्रेंड इसे सुखोने के बाद आप यहाँ पे ले लीजिएगा ग्राइंडर जार और इसमें डाल दीजिएगा moong dal को। और डालने के बाद इसे हल्का सा दरदरा सा पीस लीजिएगा। तो ध्यान दीजिएगा एकदम ज़्यादा ही आपको पेस्ट नहीं बनाना है, इसे हल्का सा दरदरा सा रखना है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। और आधा कटोरी मैं यहाँ पे ली हूँ desi ghee. तो बस यहाँ पे कढ़ाई लूँगी और इसमें डाल दूँगी दो बड़े चम्मच desi ghee. तो बस घी को मैं थोड़ा थोड़ा सा डालूँगी और डालने के बाद फ्रेंड इसमें मैं डाल दूँगी पेस्ट को। तो बस डालने के बाद इसे अच्छे से मस्त मीडियम गैस में मस्त चलाती जाऊँगी। तो ये हल्का सा टाइट रहेगा फ्रेंड, इसे आप इसमें फिर से डाल दीजिएगा दो चम्मच desi ghee. तो बस ये यहाँ पे मस्त घी को आप डालते जाइएगा आधा कटोरी को और मस्त इसे चलाते जाइएगा। तो हल्का से ये टाइट रहेगा फ्रेंड। तो जैसे जैसे आप इसे चलाते जाइएगा वैसे वैसे ही अच्छे से ये घी में मिक्स हो जाएगा moong dal का पेस्ट है। तो बस इसे आप कंटिन्यू मस्त चलाते जाइएगा। तो बस फ्रेंड ये अच्छे से मिक्स होते जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। आपको लग रहा है फ्रेंड एकदम येलो कलर का। और बस इसे आप मस्त लगातार चलाते जाएंगे तो चलाते जाएंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, एकदम ब्राउन कलर हो जाएगा। तो बस इसे हमें मस्त चलाते जाना है और अच्छे से इसे पकाना है। इसलिए पकाना है क्योंकि ये हल्का कच्चा रहेगा, इसलिए आपको अच्छे से मस्त इसे पकाते जाना है। तो बस फ्रेंड इसे बनाने के लिए हमें आधा घंटा लगेगा। इसे मस्त आप अच्छे से मस्त चलाते जाइएगा, इसका कलर ब्राउन कलर हो जाएगा। तो बस ये ब्राउन कलर हो जाएगा। तो ये देखिए किस तरह से ब्राउन कलर हो चुका है। तो बस इसे अच्छे से मैं अच्छे से मस्त चला ली हूँ और इसमें घी भी अच्छे से मैं डाल दी हूँ। तो इसका कलर भी काफ़ी अच्छे से चेंज हो चुका है और ये अच्छे से पक गया है। तो बस ये अच्छे से पकने के बाद इसे और अच्छे से मैं मस्त चला दूँगी।
ये देखिए, आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड, ये देखिए अच्छे से ये पक चुका है। तो बस इसमें आप डाल दीजिएगा 1 कप दूध। तो बस आप चाहो तो यहाँ पे दूध भी नहीं डाल सकते हो, तो आप इसे पानी से भी बना सकते हो फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो बस मैं इसमें 1 कप डाल रही हूँ दूध। दूध डालने से और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा फ्रेंड, इसीलिए मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। और बस डालने के बाद इसे अच्छे से मस्त मिक्स कर दूँगी। और चलिए यहाँ पे इसे सिरप बनाते हैं। तो बस मैं यहाँ पे 1 कप ली हूँ पानी। तो ध्यान दीजिएगा, आपको यहाँ पे चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनाना है। और 1 कप डाल दूँगी मैं शक्कर। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा फ्रेंड। मीठा पर हलवा में हल्का सा मीठा रहा तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है हलवा। तो 1 चम्मच डाल दूँगी मैं यहाँ पे इलायची पाउडर और 1 चम्मच डाल दूँगी food colour yellow colour का। अगर आपके पास ना हो तो आप यहाँ पे केसर भी डाल सकते हो, जिससे येलो कलर आ जाएगा। ये देखिए ये हल्का सा डार्क हो जाता है फ्रेंड, इसलिए इसमें येलो कलर डालना पड़ता है। तो आपको चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनाना है, इसे हल्का सा आपको गर्म बस करना है जिससे ये शक्कर अच्छे से घुल जाए। तो बस इसीलिए मैं अच्छे से इसे गर्म कर ली हूँ। इसे चाशनी बना दोगे तो ये हल्का सा हलवा टाइट हो जाएगा, इसीलिए आप यहाँ पे चाशनी बिल्कुल भी मत बनाइएगा, हल्का से इसे बॉल बस कीजिएगा। तो बस इसमें मैं थोड़ा थोड़ा सा डाल दूँगी हलवे में। ये देखिए अच्छे से मस्त इसे डालने के बाद इसे अच्छे से मस्त मिक्स करती जाऊँगी। तो बस इसे डालने के बाद सारे मस्त बॉल अच्छे से मैं डालती हूँ सिरप को और इसमें डाल दूँगी 1 चम्मच desi ghee. तो बस फ्रेंड इसे desi ghee डालने के बाद इसे मस्त कंटिन्यू लगातार लगातार चलाते जाइएगा, ये अच्छे से और भी अच्छे से ये गाढ़ा होते जाएगा। तो ये देखिए और भी अच्छे से ये मस्त moong dal का हलवा अच्छे से पक जाएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड moong dal के हलवा। आप प्लीज़ बनाकर देखिएगा। तो लीजिए फ्रेंड बनकर तैयार है। तो मैं इसे आपको सर्व कर रही हूँ फ्रेंड। ये देखिए, तो बस मैं इसमें अच्छे से सर्व कर दूँगी हलवे को। मस्त गरम गरम आप इसे बनाकर खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। मैं इस ऊपर से मस्त काजू अच्छे से इसे डेकोरेशन कर दूँगी। और ये देखिए फ्रेंड टेस्टी सा moong dal की हलवा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा moong dal का हलवा बनकर तैयार है। मैं इसे आपको दिखाती हूँ फ्रेंड कितना ज़्यादा ये अच्छा बना है। ये देखिए फ्रेंड इसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो कैसा लगा फ्रेंड, आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और कमेंट कीजिएगा। video पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा। फिर से मिलती हूँ फ्रेंड नई रेसिपी लेकर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।